हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं बर्गर, जो बहुत ही आसान है बनाना। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम प्याज, टमाटर, हरी मिर्च को काट लेंगे, काट के रख लेंगे। इसके बाद हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले हम धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और गरम मसाला पाउडर, जीरा, स्वाद अनुसार नमक आपको डाल लेना है। ये मैंने सब मसाले रख लिए हैं। सबसे पहले हम कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई रखेंगे गैस पे, इसको हम गर्म होने देते हैं। इसमें हम दो चम्मच घी डालेंगे। मैंने दो चम्मच डाल लिया है घी। और इसमें जीरा डालेंगे। इसमें हम थोड़ा सा जीरा डाल देंगे। जीरा को गर्म हो जाने देते हैं। जीरा गर्म हो जाने पर हम इसमें प्याज डालेंगे। ये मेरा जीरा गर्म हो रहा है, इसमें हम प्याज डालेंगे। अब इसमें हम प्याज डालेंगे, जो मैंने काट के प्याज रखा था इसको हम डाल देंगे। प्याज डालकर हम चलाते रहेंगे इसको। मैंने प्याज डाल दिया, इसको हम चलाते रहेंगे। हल्का सुनहरा होने तक इसको हम चलाते रहेंगे जब तक कि मेरा प्याज पक ना जाए। प्याज मेरा हो जाएगा तो इसमें हम हरी मिर्च डालेंगे, टमाटर डालेंगे। इसको हम चलाते रहेंगे बराबर, हल्का सुनहरा होने तक इसको हम चलाते रहेंगे इसको हम। अब इसमें हम हरी मिर्च डालेंगे थोड़ा सा, इसको भी लाल हो जाने देते हैं थोड़ा हल्का। अब हरी मिर्च डालने के बाद हम इसमें प्याज टमाटर डालेंगे। टमाटर डाल के हम इसको चलाते रहेंगे, बराबर इसको चलाते रहेंगे। टमाटर जब थोड़ा थोड़ा पकने लगे तो इसमें हम आलू डालेंगे। मैंने आलू को उबाल लिया है, उबाल के मैंने आलू को रख लिया है, आलू का पेस्ट बना के रख लिया है। इसमें हम डालेंगे आलू भी। अब इसको हम बराबर चलाते रहेंगे। मेरा पकने लगा है टमाटर। अब इसमें हम आलू डालेंगे। ऐसे आपको चलाते रहना बराबर, टमाटर को अच्छी तरह से भून लेना है। भूनने के बाद हम इसमें आलू डालेंगे। ये मैंने आलू उबला हुआ आलू लिया है, इसमें हम डाल देंगे। मैंने दो आलू लिया है, आप जितना आलू ले सकते हैं उतना ले सकते हैं। मैंने आलू डाल के इसको भी मिक्स कर लेंगे, अच्छी तरीके से आलू को भी मिक्स कर लेंगे। आलू मिक्स करने के बाद हम इसमें मसाले डालेंगे, जो मैंने मसाला रखा है उसको डाल देंगे इसमें। आलू को बराबर से हम इसको मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें मसाले डालेंगे। सबसे पहले हल्दी पाउडर डाल देंगे। इसमें मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया। अब धनिया पाउडर डाल देंगे थोड़ा सा। इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। आप जितना तीखा बनाना चाहें उतना लाल मिर्च पाउडर ले सकते हैं। इसमें गरम मसाला भी डाल देंगे थोड़ा सा। आप चाहें तो बर्गर मसाला भी ले सकते हैं। मैंने गरम मसाला डाल दिया है। इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे अपने हिसाब से। अब इसको हम मिक्स मिक्स कर लेंगे बराबर से। मसाला हम अच्छे तरीके से इसको आलू में मिक्स कर लेंगे। जब मेरा आलू मिक्स हो जाए मसाला पूरा, तब इसको हम निकाल लेंगे। ये मेरा हो गया है, इसको हम निकाल लेंगे।
ये मेरा बन के रेडी हो गया है। अब इसको हम तावा रखेंगे। सबसे पहले हम इस पर थोड़ा सा घी डालेंगे। घी मैंने डाला है सेकने के लिए। मैंने पाव जो काट के रखा है इसको सेकेंगे इस पर। ये मैंने पाव को काट लिया है। अब इस, इसको बंद भी कहते हैं, पाव भी इसको कहते हैं। इसको हम काट लिए हैं, बीच से काट लेना है। अब इसको काट के हम सेक लेंगे। थोड़ा थोड़ा सेक लेना है आपको इसको। दोनों तरफ से सेक लेना है आपको, पलट पलट के दोनों तरफ से सेक लेना है, बराबर सेक लेना है, ज़्यादा नहीं सेकना है आपको, थोड़ा थोड़ा सा सेक लेना है। ये मेरा सेक लिया है मैंने, इसको निकाल लेंगे अब। अब इसको हम निकाल लेंगे। निकाल लेंगे के बाद हम इसमें आलू लगाएंगे। आलू का पेस्ट जो मैंने तैयार किया था इसमें हम लगा देंगे, बराबर से चारों में लगा लेना है। आपको नीचे वाले में भी लगा लेना है, ऊपर वाले में भी लगा लेना है, दोनों तरफ आलू का पेस्ट लगा लेना है आपको बराबर से। आगे मैंने लगा लिया है चारों में आलू। और इसमें हम प्याज, टमाटर और खीरा काट के रख लिए हैं, इसको भी इसमें लगा देंगे, रख लेंगे। ये मैंने प्याज, टमाटर, खीरा ले लिया है, इसको रख, इस पे रखने के लिए इसको रख के बंद कर देंगे हम। आपको दोनों में रख लेना है, फिर इसको बंद कर देना है। ये मैंने रख लिया है, इसको हम बंद कर देंगे। अब ऊपर का जो मैंने रखा है आलू लगा के इसको बंद कर देंगे। ऐसे आपको बना लेना है, बहुत ही आसान है बनाना, घर पे बहुत ही आसान है बनाना। इसको आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। बर्गर तो सबको पसंद होता है अक्सर, इसको घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा बनाना, बहुत ही अच्छा लगता है। अब इसको हम सेकने के लिए रख देंगे बर्गर को, थोड़ा थोड़ा सेक लेंगे हम। इसको पलट देंगे, दोनों तरफ से आपको सेक लेना है। ऐसे घुमा घुमा के आपको दोनों साइड से सेक लेना है अच्छे से। आपको ज़्यादा नहीं सेकना है, बस थोड़ा थोड़ा सेकने के लिए। ये मेरा रेडी हो गया बनके, बहुत ही आसान है बनाना। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर मेरा वीडियो पसंद आया आपको तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिए।